मूवी की स्टार्टिंग में हम एक बुचर सौप को देखते हैं यहां पर एक हस्बेंड वाइफ का कपल इस मीट सौप को मिलकर चलाते हैं वो दोनों रेगुलर डे की तरह अपने वर्क पर काम कर रहे होते हैं कि तभी अचानक बाहर से एक वीगन प्यूपल का ग्रूप उन दीजिए वो परसन जो किसी भी प्रजाती के मीट को और उनसे बनी किसी भी चीज को अवाइड करें वो वीगन होता है उनका धंदा दिन पर दिन मंदा होता जा रहा है अब इसी साइड में उनकी एक दूसरी फैमिली फ्रेंड होती है जो वो लोग भी बुचर सौप चलात है उस फैमिली के ऐसो आराम को देखके इन दोनों को बेहती जलन होती है अब रास्ते में तभी विंसेंट को वही पिछले दिन वाला वीगन बंदा दिखाई देता है पिछले दिन की गुस्सा विंसेंट को आज भी थी जिससे वह अब उस बंदे के ऊपर कार चड़ा देत उसकी बॉडी के टुकड़े करके उसे फेकने वाला होता है लेकिन उसे काटते समय उसके मास का एक टुकड़ा उसके डॉग के पास गिर जाता है और वो डॉग उसे खा लेता है विंसेंट इसे देखके हैरान होता है वो फिर से अब कान का टुकड़ा अपने डॉग के पा हुआ था तो उसकी वाइफ ने अंजाने में उसे काट के एक कस्टमर को बेच दिया यह बात जब विंसेंट को पता चलती है तो बहुत डर जाता है लेकिन तभी वहाँ वही कस्टमर आती है और वह कहती है कि मैं जो यह मीट ले गई थी वह बहुत ही टेस्टी था मुझे यह ले वाली कस्टमर ने इसके बारे में और लोगों को भी बताया और यहां पर अब इस मीट को खरीदने के लिए काफी भीड़ लग जाती है यहां तक कि पुलिस को भी इस बात यह खबर नहीं हो पाती है कि वह एक हुमन फ्लेस बाइब कर रहा है विंसेंट ने इस मीट को के देखता है जहां पर उसे पता चलता है कि यह वाकई में काफी लाजवाब है यहां पर उसकी वाइफ उसे अपने धंदे को फिर से बढ़ाने के लिए उन्हीं वीगन को मारने का आइडिया देती है विंसेंट अपने मन में एक टाइम के लिए बात तो सूचता है मगर फ उचना खाने पर सोफी उसे वाइन सर्व करती है लेकिन लुकस फिर से कहता है कि वो सिर्फ वीगन वाइन ही पीता है फिर सोफी उसके लिए केक लाती है लेकिन इसमें अन्दा पडा होने के करड़ वो इसे भी नहीं खाता। कि उसे मारने की कोशिज करता है लेकिन वो ऐसा करने से डर जाता है। और फिर दोनों लोग इस जगे से जल्दी से भाग जाते हैं। दोनों भी यह मौका छोड़ने वाले नहीं थे अब जब उनके सामने यह बंदा आता है तो विंसेंट एक बड़ा सा नाइफ लेके उसे मारने के लिए उसकी और बढ़ता है लेकिन यहां पर यह बंदा अकेला नहीं था उसके साथ में उसके साथी भी थे एक्चुली यह सभ विंसेंट और बाकी वीगन्स लोग इस जगे के अंदर जाकर इसे पूरी तरीकी से बरबाद कर देते हैं अगले दिन जब यह बात सबको पता चलती है तो मारक अपने फैमिली फ्रेंड को भी बुला के इसके बारे में बताता है पुलिस वाला कहता है कि हमारे पास सीसी ट वेटर आके सोफी पर लाइन मारने लगता है सोफी को तभी पता चलता है कि यह वेटर वीगन है जिसे जानने के बाद में सोफी का मन मचल जाता है वह वेटर सोफी को उसके घर छोड़ने जाता है अब दोनों लोग जाते समय आपस में किस करते हैं लेकिन इसी दौरान भारी बोलके उसे अंदर चलके खून को साफ करने को battle अमड़र आने पर सौमी मिन्सिन से बताती है कि वह एक वीगन बंदे को घर लाई है मिस goof को मारने के लिए कहती है अब दोनों हर दिन एक नए वीगन बंदे को अपने जाल में फसा कर उसे मार देते हैं इस काम को करते करते वो दोनों इसे enjoy भी करने लगते हैं दीरे-दीरे करके उनकी shop का profit भी बढ़ने लगता है और बाहर customer की भी लंबी line लग जाती है जिससे उन्हें meat के price को भी बढ़ाना पड आते हैं मगर इसी दौरान विनी को पता चल जाता है कि उसे खत्रा है और वो इन लोगों से बच कर भागने लगता है लेकिन विनी एक heart patient था जिससे heart attack से ही मर जाता है अब अगले दिन Sophie और विंसेंड मार को स्टेफनी के यहां पर खाना खाने के लिए जाते हैं यह जो यहां पर मीट होता है वह यह दोनों लोग ही लाए होते हैं जिसे खाने के बाद में मार्क और स्टेफनी भी स्टेश से काफी सौक हो जाते हैं अब यह दिरे करके दोनों फैमिलीज के बीच बढ़ने लगती है और यह बढ़के एक जगड़े में बदल जाती है लड़ाई करने के दोरान विंसेट मार्क के कान को काट कर उसे चबाने लगता है मार्क और स्टेफने से देखकर काफी सरप्राइश होते हैं मगर सक ना हो इसलिए व यहां से जाने लगता है लेकिन तभी यहां पर उनकी बेटी क्लोई और लूकस भी उने मिलते हैं वो दोनों लोग इन दोनों को यहां पर देखकर काफी हैरान होते हैं खास तोर पर लूकस वो पूचता है कि आप लोग यहां पर वीगन लोगों के बीच में क्या कर रहे है ये दोनों लोग कुछ बहाना बनाने की कोशिस करते हैं मगर लूकर्स इन बुचर्स को यहाँ पर वीगन लोगों के बीच में देखकर काफी गुस्सा हो जाता है इस तरफ इनकी लडाई दूर से एक आदमी भी सुन रहा था और ये वही वीगन बन्दा है जिनके साथ में ये दोनों लोग मार्क की बुचर साब को तोड़ने के लिए गये थे अब जब ये लोग यहाँ से जा रहे होते हैं तो इस जिगे पर आकर वो ऐसे ही खाली हांत नहीं जाना चाते थे जिसके बाद वो उनके सामने वाली एक ब्लैक गर्ल को दोड़ा के उसका हंट कर लेते हैं अब जब रात हो जाती है तो विंसेंट उस गर्ल की बाड़ी को काट रहा होता है जिससे मेरा काम भी बढ़ गया है अब इसी के दोरान विंसेंट का डॉग उस गर्ल के कटे हाथ को मुह में दबा किलाता है विंसेंट को इसे देखकर लगबग उसकी जान ही निकल जाती है वो सोचता है कि अब तो मेरा काम खतम मैं पकड़ा गया लेकिन कुछ तरकीब निकल के वो इन सबसे बच जाता है अब विंसेंट अपनी वाइफ के पास जाकर कहता है कि उससे अब ये सब और नहीं हो पाएगा ये चीज मुझे साइको बना रही है आज मेले में मुझे एक बच्चे को खाने का मन हुआ लेकिन उसके वाइफ फिर से उसे एमोशनल तरीके से उसे ऐसा करने के लिए मनवा लेती है अब तब ही यहाँ पर लुकस आता है Lucas यहाँ पर मेले में हुए उसके खराब बरताओ के लिए उनसे माफ़ी मांगने के लिए आया होता है यहाँ पर Sophie Lucas के साथ कुछ ज़्यादा फ्रैंक होने लगती है इस बात से Vincent समझ जाता है कि वो Lucas को भी मारने की सोच रही है जिससे वो देरी ना करके Lucas को यहाँ से चले जाने को कह देता है अब अगले दिन सौब पर यहाँ कई लोग उस Iranian पिक को खरीदने के लिए आते हैं मगर Vincent कहता है कि अब हमारे पास यह नहीं है और आगे भी अब हमें वो नहीं मिलेगा यह customer बस उसी flesh को लेना चाहती थी जिसके बाद उसे यह ना मिलने पर वो यहाँ से ऐसे ही चली जाती है सोफी तब ही Vincent से कहती है कि सिर्फ तुमारी वज़े से हमारी फिर से वैसी ही हालत हो जाएगी जिसके बाद में Vincent गुसा होके यहाँ से चला जाता है Vincent के जाने के बाद में अब यहाँ पर वही वीगन्स लोग आ जाते हैं जिनके साथ में वो बुचर साब को तोड़ने के लिए गए थे अब इन वीगन्स को पता चलता है कि वो एक बुचर है जिसके बाद में वो सोफी को गिड़नाप कर लेते हैं इस तरह Vincent जब घर वापस लोटता है तो वो देखता है कि वही वीगन्स ग्रूप की वैन उसके घर के बाहर खड़ी है जिससे वो जान जाता है कि कुछ गड़बढ है अब इधर जब वो लोग सोफी को मारने वाले थे तो इसी दौरान यहाँ पर विंसेंट आके उन लोगों पर हमला करता है कैमली जोकी एक ही जटके में मर जाती है और फाइट करने के दौरान अब विंसेंट भी यहाँ घायल हो जाता है मगर सोफी ने अपने हाथ को छुड़ा लिया था जिससे लाष्ट वीगन बंदे के भी अब मौत होती है अब यहाँ पर यह दोनों लोग बच जाते हैं सो गाइस भले ही विंसेंट और सोफी बच गए हैं मगर कई लोगों के मर्डर करने के बाद पुलिस ने उन्हें पकड़ के उम्र भर के लिए जेल में डाल दिया और पुलिस को ये बात मार्क और स्टेफनी ने बताई थी उन्हें उस दिन से ही सक हो गया था जब विंसेंट ने मार्क के कान को काटा था और यहीं पर इस मोवी का एंड होता है तो दोस्तों यह थी 2021 की एक होररस लैसर मोवी का एक्स्प्लेनेशन मोवी का एक्स्प्लेनेशन अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर एगा चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करेगा आज की वीडियो के लिए पसे नहीं मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई जहिन वंदे मातरम